अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबका इस्तकबाल है इजी लर्न Urdu Medium में। आज के इस वीडियो में हम दसवीं जमात का मज़मून Urdu Bridge Course Day 20 यानी बीसवां दिन और उसकी सरगर्मियाँ देखने जा रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारे हर आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और अपना, आप अपना काम जल्द से जल्द मुकम्मल कर पाएँ। महारत, तसव्वुर, शेरी मुहासन से आगाही। आओ मालूम करें अज़ीज़ तलबा व तालबात, उर्दू ज़बान में गज़ल की सिन्फ़ को जो मकाम हासिल है वो किसी तारुफ़ का मोहताज नहीं। पिछली जमातों में आप गज़ल की सिन्फ़ से, इसकी हैयत से रोशनास हो चुके हैं। आइए आज फिर से हम मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा की गज़ल का इआदा करेंगे। आओ अहलियत पैदा करें। गज़ल नंबर दो, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, इनकी जो गज़ल है वो नब्बी की किताब उर्दू में दरसी किताब का सफ़ा नंबर 89 यानी नवासी पर दी हुई है। आप वहाँ जाकर भी देख सकते हैं। अब इसे देखते हैं। गदा दस्त अहले करम देखते हैं, हम अपना ही दम और कदम देखते हैं। न देखा जो कुछ जाम में जम ने अपने, सिवे कतरा में हमको देखते हैं। गर्ज़ कुफ्र से कुछ न दे से है मतलब, तमाशाए देर व हरम देखते हैं। हब्बाब लावे जो है, है बागबान हम, चमन को तेरे कोई दम देखते हैं। खुदा दुश्मनों को न वो कुछ दिखावे, जो कुछ दोस्त अपने हमसे देखते हैं। मिटा जाए हुर्फ हुर्फ आंसुओं से, जो नामा उसे हम रकम देखते हैं। अब इसकी सरगर्मियाँ को देखने का वक्त आ गया है। मंदरजा बाला गज़ल का बगौर मुताला करके सरगर्मियाँ मुकम्मल करें। सरगर्मी नंबर एक है, उस शेर की तशरीह कीजिए। और सरग सत्रहवां दिन यानी Urdu Bridge Course का सत्रहवां दिन का जो वीडियो है उसमें मैंने तशरीह बताना, तशरीह मैंने नहीं बताया था, भूल गया था। तो मैंने व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप पर दोनों की फ़ोटो भेजी है, वहाँ जाकर आप तशरीह देख सकते हैं।
इसकी तशरीह हम आखिरी में देखते हैं। सरगर्मी नंबर दो, सनात की पहचान। गदा दस्त अहले करम देखते हैं, हम अपना ही दम और कदम देखते हैं। मंदरजा बाला शेर किस सनात की अमदा मिसाल है। तो ये सनात मैं यहाँ पर लिख कर बताता हूँ आपको, है ना? ये सनात तजनीस सनात तजनीस व, है ना, यहाँ पे एक गलत हो गया है। सनाते, इसको पूरा हम मिटाते हैं। और यहाँ पे अब छोटा छोटा लिखता हूँ मैं ताकि आप लोगों को समझ में आए। यहाँ पर देखिए, लिख कर बता देता हूँ जिनको लिखना नहीं आता है। पहले बता देता हूँ कि ये सनत तजनीस व ज़ायद की सनत, इसमें जो इस्तेमाल हो रहा है वो सनत तजनीस व ज़ायद है। मैं लिख कर भी बता देता हूँ। सनत तजनीस व ज़ायद, देखिए मैंने यहाँ पर लिखा है सनत तजनीस व ज़ायद। मैं इसे मिटा देता हूँ वापस। अब है अगला सवाल, सरगर्मी नंबर तीन, मतला की पहचान। गज़ल से मतला का शेर तलाश करके लिखिए, तो ये मैं भी ये आपको बताता हूँ। आओ मश्क करें, गज़ल से मतला और मक्ता का शेर तलाश करके लिखिए, इसका भी मैं बताता हूँ। इससे पहले मैं बता दूँ कि मतला किसे कहते हैं। मतला यानी गज़ल में या किस कसीदे में पहला शेर जो होता है, गज़ल का पहला शेर ऊपर जो दिया हुआ है वो मतला कहलाता है। और मक्ता यानी जिस आखिरी में शायर जो रहता है अपना तखल्लुस बताता है तो उसे मक्ता कहते हैं। आओ तख्लीकाती बने चैलेंज, गालिब की गज़लों का मुताला करें और गालिब की गज़ल गोई पर अपनी राय का इजहार करें। तो अब इसका जवाब हम लोग देखते हैं। मतला का जो शेर है वो ये है, गदा दस्त अहले करम देखते हैं, हम अपना ही दम और कदम देखते हैं। और मक्ता का जो शेर है, मगर तुझसे रंजीदा खातिर है सौदा, उसे तेरे कोचे में कम देखते हैं।
ये शेर की तशरीह मैंने आज बता देता हूँ। खुदा दुश्मनों को ना वो कुछ दिखावे जो कुछ दोस्त अपने से हम देखते हैं। इसकी तशरीह है, शायर मसाइब व आलाम का मारा हुआ है, इसने बहुत बुरे दिन देखे हैं और वो नहीं चाहता कि कोई और भी इस तरह के हालात का शिकार हो। इसलिए वो अपने दोस्त को मुखातिब करते हुए कहता है कि ए दोस्त, हमने जो मुसीबतें उठाई हैं और ज़माने की सख्तियाँ झेली हैं, इनसे हमारे दुश्मन भी महफूज रहें और खुदा करे ऐसा बुरा वक्त ना देखें। बीसवें दिन की सरगर्मियाँ यहीं पर ख़त्म होती हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें। शुक्रिया।